Hello student, very good evening to all of you. Biology के लाइव स्ट्रीम में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी Taxonomy वर्गिकी के अंतर्गत classification ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म का स्टडी कर रहे हैं, उसी को कंटिन्यू करते हुए आज की क्लास में हम सभी पढ़ेंगे plant kingdom का कंप्लीट डिस्क्रिप्शन और कंप्लीट इंट्रोडक्शन। तो पादप जगत, आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है? Plant kingdom. तो कल की क्लास में हम जो आर एच व्हिटेकर का पांच जगत वर्गीकरण था उसमें मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई और आज आपको plant kingdom से जोड़ते हैं। तो ये जगत जो है तो काफी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन plant kingdom से रिलेट करते हैं और plant kingdom से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, है ना। तो इसीलिए हमको थोड़ा सा इसका डिटेल स्टडी करना है और बहुत सी बातों को यहाँ पर ध्यान देना है कि जो बातें ज़्यादातर कॉम्पिटेटिव एग्जामों में पूछी जाती हैं। तो चलिए आज की क्लास हम शुरू करते हैं plant kingdom. तो जैसा कि ये आर एच व्हिटेकर का जो चौथा किंगडम है वो क्या कहलाता है? Plant kingdom कहलाता है, पादप जगत। अब इसके पहले मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, तीन जगत का कल हम लोग स्टडी कर चुके थे, है ना। तो आज हम जो हमारा ये चौथा किंगडम कहलाएगा, फोर्थ किंगडम कहलाएगा, पादप जगत, उस पर हमको डिस्कस करना है। तो सबसे पहली बात तो हम कल ये जान चुके हैं कि पादप जगत में किस प्रकार के पौधों को रखा गया है। अब अगर प्लांट है तो निश्चित रूप से वो कैसा होगा? ऑटोट्रॉपिक होगा, यानी स्वपोषी होगा। अपना भोजन क्या करेगा? वो स्वयं बनाएगा, यानी ऑटोट्रॉप्स यानी स्वपोषी पौधों को रखा गया है। सेल में अगर हम बात करें तो सेल ऑर्गेनाइजेशन में क्या कोशिका भित्ति पाई जाएगी? जितने भी प्लांट सेल होती हैं सभी में कोशिका भित्ति पाई जाती है, है ना। और इसके आगे आप सभी को अब यहाँ पर हम बताते हैं कि plant kingdom जो होता है उसको सबसे पहले दो भागों में बांट दिया गया। यहां पर दो भागों में बांट दिया गया है पादप जगत को। तो पहला जगत जो आपकी स्क्रीन पर है वो क्या है? वो कैसा जगत है? अपुष्पोद्भिद, या कि इसको आप इंग्लिश में क्या कह सकते हैं? क्रिप्टोगेम कह सकते हैं, है ना। क्रिप्टोगेम्स भी कह सकते हैं और क्रिप्टोगेमी भी कह सकते हैं, है ना। गेम्स भी कह सकते हैं और क्रिप्टोगेमी प्लांट्स भी कह सकते हैं। अब बात यह आती है कि इनको हम क्रिप्टोगेम क्यों कहते हैं या अपुष्पोद्भिद क्यों कहते हैं। देखिए नाम से समझिए, आ लगा हुआ है शुरू में, आ का मतलब होता है बिना, यानी नॉन फ्लावरिंग प्लांट। इंग्लिश में अगर हम बात करें तो ऐसे पौधे जिनके जीवन काल में कभी भी पुष्प का विकास नहीं होता है, यानी कि उनके लाइफ साइकिल में कभी भी फूल दिखाई नहीं देते हैं, यानी कि कभी भी पुष्प का विकास प्लांट में नहीं होता है। तो जिन पौधों में कभी भी पुष्प नहीं लगते हैं ऐसे पौधों को हम कहाँ रखे हैं? अपुष्पोद्भिद या क्रिप्टोगेम्स या क्रिप्टोगेमी प्लांट के अंतर्गत रखे हैं। चलिए अब इसके अंतर्गत चलते हैं। ये तो हमको क्लियर हो चुका है कि अपुष्पोद्भिद पादप किसे कहते हैं। तो किसको कहते हैं? Non flowering plant. Non flowering plant को, नॉन फ्लावरिंग प्लांट को, नॉन फ्लावरिंग प्लांट सीधा सीधा अर्थ है कि जिनमें फूल नहीं लगते हैं, कभी भी पूरे जीवन काल में फूल नहीं लगेंगे। अब इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि इनको यहां पर तीन डिवीजन में बांटा गया है। कितने डिवीजन में? तीन। क्योंकि प्लांट हम पढ़ रहे हैं ना, तो प्लांट में डिवीजन होता है, प्रभाग होता है, और जब एनिमल पढ़ेंगे तो एनिमल में क्या होता है? फाइलम होता है। यहां पर डिवीजन कहते हैं इसको। तो ये क्या है? हमारे डिवीजन है, है ना। ये जो हमने लिखा है यहाँ पर थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, ये सभी क्या कहलाएंगे? ये सभी आपके डिवीजन कहलाते हैं। यानी हिंदी में अगर हम बात करें तो प्रभाग है। ये क्या कहलाएंगे? प्रभाग, प्रभाग। और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? डिवीजन, डिवीजन, है ना। फाइलम इसमें नहीं होता है, याद रखिएगा, है ना। फाइलम किसमें होता है? वो एनिमल किंगडम में होता है, बस इसी जगह पर फाइलम होता है, उसमें संघ होता है, और इसमें क्या हो रहा है? प्रभाग हो रहा है। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रभाग जो है वो है थैलोफाइटा। पहला प्रभाग जो है यहां पर वो है थैलोफाइटा। थैलोफाइटा यानी कि सबसे बड़ी पहचान इनमें यह है थैलोफाइटा में कि इनका शरीर जो होता है, बॉडी जो होती है इन पौधों की, वो जड़ तना पत्ती में विभेदित नहीं होती है। न तो जड़ दिखाई देती है, न तना दिखाई देता है, न तो पत्ती दिखाई देती है। यानी कि इनका शरीर बिल्कुल जड़ तना पत्ती में विभेदित नहीं होता है। तो क्या होता है? थैलस। इनको क्या कहा गया है? थैलस कहा गया है। थैलस हिंदी में सुकायवत इनकी बॉडी होती है, है ना। चलिए इसके अंतर्गत कौन कौन से जीवों को हम पढ़ेंगे? एल्गी। अब यहां पर शैवाल शब्द फिर से आ रहा है, लेकिन एक बार हम शैवाल पीछे भी पढ़ चुके हैं। किस किंगडम में पढ़ चुके हैं शैवाल? मोनेरा किंगडम में। लेकिन वहां पर कौन से शैवाल थे? वहां पर ब्लू ग्रीन एल्गी यानी साइनोबैक्टीरिया, नीली हरी शैवाल। इसमें जो शैवाल आएंगे वो कैसे शैवाल रहेंगे? ग्रीन एल्गी आते हैं। इसमें जो हैं तो वो ग्रीन एल्गी शैवालों को रखा गया है।
कैसे शैवालों को रखा गया है? ग्रीन एल्गी शैवालों को इसमें रखा गया है, यानी हरे शैवालों को रखा गया है। चलिए अब देख लेते हैं यहाँ पर दूसरा जो एग्जाम्पल दिया हुआ है थैलोफाइटा का, वो क्या है? फंजाई। अब फंजाई कहाँ से आ गए भाई? फंजाई जो हैं वो अलग जगत के हैं, लेकिन कुछ कवक, कुछ कवकों को भी थैलोफाइटा में रखा गया है। अधिकांश कवक जो हैं, तो ध्यान रखिएगा कौन से कवक इसमें रखे जाएंगे, जो होंगे ऑटोट्रॉफिक, स्वपोषी। कैसे कवक? जो अपना भोजन स्वयं बनाएंगे, तो स्वपोषी कवकों को, स्वपोषी कवकों को इसमें रखा गया है। ऑटोट्रॉप्स फंजाई इसमें आते हैं, और जितने भी हेट्रोट्रॉप्स फंजाई हैं वो फंजाई किंगडम में ही आते हैं, जो विषमपोषी होते हैं, यानी सेप्रोफाइट होते हैं, मृतोपजीवी होते हैं, मरे हुए सड़े गले जीवों से या कार्बनिक पदार्थों से भोजन प्राप्त करते हैं। वो कवक तो कवक जगत में रखे गए, लेकिन कुछ कवक होते हैं स्वपोषी, जो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा स्वयं बनाते हैं। तो ऐसे कवकों को रखा गया है कहां पर? कहां रखा गया है? थैलोफाइटा में रखा गया। इसके बाद अगला एग्जाम्पल जो आपकी स्क्रीन पर है वो है लाइकेन। तो लाइकेन क्या है स्टूडेंट्स? लाइकेन जो है एक सहजीवी कह लें तो सहजीवी है, मतलब इसमें जो होता है तो कवक और शैवाल दोनों एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हुए परस्पर जीवन यापन करते हैं, सहजीविता का गुणधर्म निभाते हैं, यानी कवक और शैवाल। तो शैवाल क्या करते हैं यहाँ पर? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन बनाते हैं, और कवक क्या करते हैं? इन शैवालों को आश्रय देते हैं, अपने ऊपर रहने का स्थान देते हैं। तो दो प्रकार के यहाँ पर आते हैं, कौन कौन से जीव? कवक और शैवाल। तो कवक और शैवाल मिलकर के लाइकेन बनाते हैं। क्या बना रहे हैं? कवक और शैवाल की सहजीविता, कवक और शैवाल की सहजीविता ही है लाइकेन। याद रखिएगा, बहुत मोस्ट पॉइंट है कि लाइकेन में दो जीवों को साथ साथ रखा गया है, किसको किसको? कवक और शैवाल को।
कवक और शैवाल को एक साथ रखा गया है। किसके अंतर्गत? लाइकेन के अंतर्गत रखा गया है। ये लाइकेन केमिस्ट्री में अगर हम बात करें तो जो लिटमस पेपर बनता है जिसके द्वारा अम्ल और क्षार का परीक्षण किया जाता है, अम्ल क्या करते हैं? नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। क्षार क्या कर देते हैं? क्षार करते हैं लाल लिटमस को नीला। लेकिन ये लिटमस बनता किससे है? इसी लाइकेन से बनता है। लिटमस जो बनता है, लिटमस बनता है किससे? लाइकेन से ही बनता है। तो लाइकेन कैसा पादप है? अपुष्पोद्भिद पादप है, क्रिप्टोगेम्स प्लांट है, जो कि थैलोफाइटा के अंतर्गत आता है। चलिए दूसरा है हमारे पास ब्रायोफाइटा। इनका और हम डिटेल में भी स्टडी आपको कराएंगे, बस संक्षिप्त परिचय सुनते जाइए आप सभी और उस पर जो मोस्ट बातें हैं उनको ध्यान में रखिए। चलिए ब्रायोफाइटा की बात कर लेते हैं। तो ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम ये क्वेश्चन आ चुका है, कई बार, चाहे वो एमपी टेट हो और चाहे पटवारी की परीक्षा हो, चाहे अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, इनमें ये कई बार आ चुका है ये क्वेश्चन। पादप जगत का उभयचर, पादप जगत का उभयचर किसे कहा जाता है? ये ब्रायोफाइटा को कहा जाता है। ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। इस चीज को आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान में रखना है। तो ब्रायोफाइटा क्या है? पादप जगत का उभयचर है। इसके अंदर हम चलेंगे, लक्षण जानेंगे, पर यहां पर इतना आपको ध्यान में रखना है कि ब्रायोफाइटा क्या है, पादप जगत का उभयचर है। क्यों है? क्योंकि इसमें जिन प्लांटों को रखा गया है वो जल और थल, मतलब जल में भी सरवाइव कर सकते हैं और स्थल में भी सरवाइव कर सकते हैं, है ना। तो कुल मिलाकर के दोनों प्रकार के ये रह सकते हैं, इसलिए इनको कहा गया है उभयचर। जली भी और स्थली दोनों जीवन में ये अपना लाइफ साइकिल पूरा कर सकते हैं। चलिए तीसरा जो आपको पढ़ाया जाएगा डिवीजन वो है टेरिडोफाइटा। हाँ, ब्रायोफाइटा में एक बात और ध्यान रखिएगा, इनमें ब्रायोफाइटा जो होता है इनमें क्या होता है, जैसे हम बताए अभी कि थैलोफाइटा में, तो थैलोफाइटा में जड़ तना पत्ती तो नहीं पाई जाती है। और दूसरा क्या होता है कि इनमें जब जड़ तना पत्ती नहीं पाई जाती तो संवहन बंडल, संवहन ऊतक जो होते हैं जाइलम फ्लोएम, उनके तो पाए जाने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है। लेकिन इनमें जड़ तना पत्ती पाई जाती है। इनका जो शरीर है वो जड़ तना पत्ती में विभेदित रहता है, लेकिन इनमें जो है संवहन बंडल नहीं पाए जाते हैं, वैस्कुलर बंडल नहीं पाए जाते, जाइलम फ्लोएम इनमें नहीं पाए जाते हैं, लेकिन शरीर जो इनका होता है वो जड़ तना पत्तियों में विभेदित रहता है। आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है कि इनकी बॉडी क्या है, जड़ तना पत्ती में विभेदित रहती है, है ना। चलिए टेरिडोफाइटा की बात करें तो इनमें जड़ तना पत्ती भी रहती है और संवहन बंडल भी विकसित हो जाता है, यानी कि जाइलम और फ्लोएम, जाइलम के द्वारा जल एवं खनिज लवण पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाया जाता है। फ्लोएम पत्तियों द्वारा निर्मित भोज्य पदार्थ पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाया जाता है, किसके द्वारा? फ्लोएम के द्वारा। बहुत मोस्ट बात है, याद रखिएगा। चलिए इसके बाद हम समझ लेते हैं इनको और डिटेल में, लक्षणों को पढ़ेंगे, एग्जाम्पल भी पढ़ेंगे, पर अभी जनरल इंट्रोडक्शन। आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो यहाँ पर प्रकार है, या यह कह लें कि plant kingdom के का दूसरा भाग जो है, तो ये पौधे हैं फैनरोगेम या पुष्पोद्भिद, या आप कह लीजिए इनको फ्लावरिंग प्लांट। क्या कह लीजिए? फ्लावरिंग प्लांट रहे, यानी कि जिन पौधों के जीवन चक्र में पुष्प का विकास होता है, अगर उस पौधे में पुष्प आते हैं तो उनको कहा गया पुष्पोद्भिद पादप। अब पुष्पोद्भिद का मतलब है कि इनमें फूल या पुष्प जो है इनके जीवन चक्र में कभी ना कभी जरूर विकसित होते हैं। दूसरी बात, इनको भी दो प्रभाग में बांटा गया है। कितने? दो डिवीजन में। दो डिवीजन में इनको बांटा गया है। पहला डिवीजन इनका है जिम्नोस्पर्म, पहला डिवीजन है जिम्नोस्पर्म नग्न बीजी। अब देखिए फूल तो दोनों में लगेंगे, नग्न बीजी में भी और आवृत बीजी में भी। फूल का विकास दोनों में होता है, लेकिन डिफरेंस ये आ रहा है कि इनका जो बीज है वो नेक्ड है। क्या है? मतलब फल के अंदर बीज नहीं पाए जाते, बाहर से दिखाई देते हैं। नग्न बीजी पौधों के जो बीज हैं वो फल के अंदर नहीं पाए जाते, बाहर से दिखाई देते हैं। पाइनस है, साइकस है, चीड़ है, है ना। और इसके अंतर्गत जो पौधे आते हैं वो अभी आपको दिखाएंगे, बाई फिगर दिखाएंगे, है ना, कैसे पौधे। तो पाइनस है, साइकस है, चीड़ है, है ना। तो इन पौधों को इसमें रखा गया है। अब आवृत बीजी की बात करें अगर, तो इनके जो बीज होते हैं, आवृत यानी ढके हुए, आवृत यानी ढके हुए, कवर्ड होते हैं। किसके अंदर? फल के अंदर बीज ढके हुए होते हैं, फल के अंदर बीज बंद रहते हैं। जैसे नॉर्मली आपके यहाँ अधिकांश जो पौधे पाए जाते हैं वो सभी आवृत बीजी ही तो हैं। चाहे आप पपाया की बात करें, चाहे आप गुआवा यानी अमरूद की बात करें, या मैंगो या आम की बात करें, सभी तो आवृत बीजी ही हैं, फल के अंदर ही तो बीज पाया जाता है। चलिए, तो आवृत बीजी का मतलब बीज कहाँ पाया जाएगा? फल के अंदर पाया जाएगा। कहाँ पाया जाएगा? फल के अंदर पाया जाएगा। आवृत यानी ढका हुआ। चलिए, इसको भी यहाँ पर दो भागों में बांटा गया है आवृत बीजियों को भी। एक तो हो गया मोनोकाट, दूसरा डाइकाट। अब चलिए, बीज कहाँ है? फल के अंदर है, लेकिन कैसा है? अगर बीज में एक बीज पत्र है, मतलब जो बीज है उसमें सीड कोट नहीं है और उस सीड कोट के अंदर एक ही पत्र है बीज का, एक ही बीज पत्र है। जैसे आप धान में देख लीजिए, चावल, धान में, गेहूं में, है ना, मक्का में देख लीजिए, तो इनमें जो है इनका बीज दो भागों में नहीं बंटता, यानी दो बीज पत्र नहीं पाए जाते हैं, दो बीज पत्र नहीं पाए जाते हैं, बिल्कुल आप समझ सकते हैं। लेकिन अगर हम डाइकाट की बात करें, द्विबीजपत्री पौधों की बात करें, तो द्विबीजपत्री में जो बीज होता है वो दो भागों में बट जाता है। जैसे कोई भी दाल दलहनी पौधा आप ले लीजिए, लेग्यूमिनेसी फैमिली का कोई भी प्लांट आप ले लीजिए, चाहे वो अरहर हो, चना हो, मटर हो, है ना, तो उनके बीज को आप देखे होंगे कि बीज को जब हम उसके बीज सीड कोट को हटाते हैं तो उसमें दो दाल निकलती हैं सभी दालों में, तो दो दाल यदि निकल रही हैं तो वो डाइकाट है, है ना, डाइकाट है, अरहर, चना, मटर, है ना, सभी डाइकाट में आएंगे। तो ये तो बच्चों आपको हम क्या बता रहे थे कि जनरल इंट्रोडक्शन आपने प्लांट जगत का जान लिया। अब चलिए इनके कुछ लक्षणों और एग्जाम्पलों को फटाफट हम यहां पर समझ लेते हैं। चलिए, तो अगला आपके सामने यहां पर ये जो स्लाइड में है वो आप देख चुके हैं, है ना, ये जो स्लाइड है यही आपको बताई जा रही थी। और अब हम इसी के अंतर्गत चलते हैं कि थोड़ा-थोड़ा इनके कैरेक्टर और लक्षणों को जान लेते हैं, कौन-कौन से लक्षण इनमें पाए जाते हैं पादप जगत में, है ना। तो चलिए, पादप जगत को अगर हम बात करें डिवीजन की, तो आपको ये डिवीजन यहां पर याद रखना है। पादप जगत में ये डिवीजन आपको याद रखना है कि कौन-कौन से डिवीजन इसमें होते हैं पादप जगत में, जिसको हम बता चुके हैं। अगर केवल डिवीजन पूछा जाए तो पांच डिवीजन या पांच प्रभाग होते हैं। कौन-कौन से प्रभाग होते हैं? यहाँ पर पांच प्रभाग होते हैं, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, है ना। ये क्या है? पांच डिवीजन हैं।
ये पांच डिवीजन है यहां पर। तो एक एक करके इन डिवीजनों के बारे में यहां पर हम लोग जान लेते हैं। एक एक करके इन डिवीजनों के बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो चलिए, पहला जो डिवीजन है वो है थैलोफाइटा, जिसका हम संक्षिप्त परिचय आपको दे चुके हैं। थैलोफाइटा में क्या लिखा हुआ है, पहली पॉइंट को आपको समझना है कि पौधे के शरीर की, पौधे के शरीर की जो सभी, पौधे के शरीर की जो सभी भाग हैं वो दिखाई नहीं देते, यानी पौधा किसमें, जड़, तना और पत्ती में विभेदित नहीं होता है। किसमें, जड़, तना और पत्ती में विभेदित नहीं होता है। पहली पॉइंट, तो प्लांट जो है वो जड़, तना और पत्ती में विभेदित नहीं होता है। किसमें, जड़, तना और पत्ती में विभेदित नहीं होता है। यहां पर जो प्लांट है उसकी बॉडी न तो जड़ पाई जाती, न तना पाया जाता और ना अन्य घटक पाए जाते हैं। चलिए दूसरी बात, इस वर्ग के पौधों को सामान्यतः क्या कहा जाता है, शैवाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है, शैवाल कहा जाता है। तो शैवाल अब क्या किया गया है एनसीईआरटी में कि जो थैलोफाइटा है, जो थैलोफाइटा है उसी को शैवाल भी कहा गया है। इस थैलोफाइटा को क्या कहा गया है, शैवाल भी कहा जाता है। थैलोफाइटा का दूसरा नाम अगर आप बात करें तो शैवाल कहा जाता है। हालांकि शैवाल के अलावा भी इसमें और प्रकार के स्मॉल प्लांट आते हैं, पर सामान्यतः जनरली शब्द का हम यहां पर यूज कर रहे हैं। पर शैवाल के अलावा भी बहुत सारे प्रकार के स्मॉल प्लांट इसमें पाए जाते हैं। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, स्पाइरोगाइरा है, स्पाइरोगाइरा है, कारा है, यूलोथ्रिक्स है, है ना। तो ये प्लांटों को इसमें रखा गया है, स्पाइरोगाइरा, यूलोथ्रिक्स और कारा, स्पाइरोगाइरा, यूलोथ्रिक्स और कारा। चलिए तो अगली स्लाइड देखते हैं हम। दूसरा डिवीजन जो है हमारा, दूसरा डिवीजन जो है वो क्या आ रहा है, दूसरा डिवीजन हमारे पास आ रहा है। यहाँ पर कौन सा डिवीजन आ रहा है बच्चों, दूसरा डिवीजन यहाँ पर हमारे पास जो आ रहा है वो क्या आ रहा है दूसरे डिवीजन में, कौन सा, पहला हो गया थैलोफाइटा, थैलोफाइटा आ रहा है। और दूसरा डिवीजन अगर हम बात करें तो दूसरे डिवीजन में यहां पर कौन सा आ रहा है? ब्रायोफाइटा आ रहा है। दूसरे डिवीजन में ब्रायोफाइटा आ रहा है। तो पहले डिवीजन में हमने क्या बताया? पहले डिवीजन में हम बता रहे थे ब्रायोफाइटा में, तो यहां पर हमारे सामने क्या है, ब्रायोफाइटा खुल चुका है। तो ब्रायोफाइटा में, तो ब्रायोफाइटा में क्या होता है कि जैसे इसके पहले कौन सा बताया गया, थैलोफाइटा। तो थैलोफाइटा में जड़ तना पत्ती में प्लांट विभेदित नहीं रहता है, न जड़ पाई जाती, न तना पाया जाता और ना ही क्या पत्ती पाई जाती है। संवहन बंडल तो पाया जाने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है, वैस्कुलर बंडल पाया जाने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है, है ना। तो वैस्कुलर बंडल पाया जाने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है, इसमें वैस्कुलर बंडल नहीं पाए जाते हैं, ध्यान दीजिएगा। अब वैस्कुलर बंडल क्या है, इसको आप ये समझिए कि पौधों के शरीर में, अधिकांश पौधों के शरीर में जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं। जाइलम क्या करता है? जाइलम करता है जल एवं खनिज लवण का परिवहन। कहां से? जड़ों से अवशोषित करके जल को और मिट्टी से अवशोषित करके खनिज लवण को। कई मिनरल्स होते हैं जो प्लांट के लिए आवश्यक होते हैं, उसको पौधों के विभिन्न भागों तक कौन पहुंचाता है? जाइलम। बहुत ही मोस्ट बात है। दूसरा होता है फ्लोएम। फ्लोएम, फ्लोएम जो होता है वो पत्तियों द्वारा निर्मित भोज्य पदार्थ को, निर्मित भोज्य पदार्थ को पौधों के विभिन्न भागों में पहुंचाता है। कौन? फ्लोएम। तो हिंदी में अगर बात करें, हिंदी में बात करें तो जाइलम को क्या कहते हैं? दारू। क्या कहते हैं? दारू। टिश्यू है। जाइलम क्या है? टिश्यू है, ऊतक है ना। और ये फ्लोएम क्या है? फ्लोएम जो है इनको पोषवाह कहा जाता है। पोषवाह ये भी क्या है? ऊतक है, टिश्यू ही है, है ना। तो कैसे ऊतक है यहाँ पर? ये संवहनी ऊतक के अंतर्गत आते हैं दोनों, जाइलम और फ्लोएम संवहनी ऊतक के अंतर्गत आते हैं, पर ये नहीं पाया जाता इसमें। तो इन दोनों में आपको याद रखना है, न तो थैलोफाइटा में, अब थैलोफाइटा में तो जड़ तना पत्ती ही नहीं होती है, तो ये तो पाए जाने का कोई प्रश्न नहीं उठता है। चलिए आगे देखते हैं। तो पौधा जो है, लेकिन यहाँ पर एक चीज अब प्लस में आ रही है, पौधा जो है तो तना पत्ती जैसी संरचना में विभाजित हो जाता है, थोड़ा सा विकसित प्लांट है। मतलब ये जो थैलोफाइटा के बाद ब्रायोफाइटा आ रहा है, ये थैलोफाइटा से थोड़ा विकसित प्लांट है, थैलोफाइटा से विकसित है। क्यों? क्योंकि इनमें तना और पत्ती अब पाई जाती है। अगली पॉइंट क्या है कि इस वर्ग के पौधों को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। वेरी मोस्ट टॉपिक है, बहुत बार ये क्वेश्चन आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा चुका है।
कि पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये पौधे जो हैं, यानी कि ब्रायोफाइटा में जितने पौधे आते हैं ये सभी जल और स्थल दोनों में सरवाइव कर सकते हैं, दोनों जगह में ये सरवाइव कर सकते हैं, इसीलिए इसको पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। तो बहुत ही मोस्ट पॉइंट है, इस चीज को आपको याद रखना है कि पादप जगत का उभयचर किसे कहा जाता है। आंसर आपका होगा ब्रायोफाइटा। पादप जगत का उभयचर किसे कहा जाता है? ब्रायोफाइटा को कहा जाता है। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, जैसे हो गया आपका मांस। मांस, इसी का दूसरा नाम फ्यूनेरिया है और ये एक प्लांट होता है आपका मार्केंसिया, है ना। तो ये पौधे जो हैं ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये आ रहे हैं आपके ब्रायोफाइटा के अंतर्गत आते हैं। तो क्या याद रखना है आपको, इनमें जड़ तना पत्ती तो पाई जाती है, लेकिन जो वैस्कुलर बंडल है या ये कह लें संवहनी ऊतक है, जाइलम फ्लोएम है, वो नहीं पाया जाता है, जाइलम फ्लोएम नहीं पाया जाता। और दूसरी बात क्या है कि ये जल और स्थल दोनों जगह में सरवाइव कर सकते हैं, दोनों जगह में इनकी जो लाइफ साइकिल है वो कंप्लीट हो सकती है। यानी इनको क्या कहा गया है? पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। यहाँ पर आप फिगर के द्वारा देख सकते हैं कि इस प्रकार के वेरी स्मॉल प्लांट हैं जो कि या तो कहीं जलीय स्थानों में किनारे चट्टानों में ये उगते हैं, चट्टानों के किनारों में उगते हैं, है ना। और इसके अलावा इसको आप ये समझ लीजिए कि काई भी कह सकते हैं, जो चट्टानों में काई लगती है वो भी इसी में आती है, ब्रायोफाइटा में ही काई आती है। काई सामान्य भाषा में जिसको कहा जाता है वो बिल्कुल ब्रायोफाइटा प्लांट है। चलिए अगले, अगले डिवीजन की ओर चलते हैं। तो जो अगला डिवीजन आपके सामने है plant kingdom का, वो है टेरिडोफाइटा। टेरिडोफाइटा। अब देखिए पहले जो डिवीजन में हम बात कर रहे थे थैलोफाइटा में, उसमें जड़ तना पत्ती नहीं थी, जड़ तना पत्ती नहीं थी और न ही संवहन ऊतक थे, यानी कि जाइलम और फ्लोएम भी नहीं थे। लेकिन यहाँ पर अब सब कुछ आ गया है, यानी क्या है, शरीर में जड़ तना पत्ती सब कुछ पाया जाएगा, वैस्कुलर टिश्यू भी यानी जाइलम फ्लोएम भी आ चुके हैं इसमें। अब ये तो सेकंड में ही आ गए थे जाइलम फ्लोएम, इसके पहले भी थे जाइलम फ्लोएम, इसके पहले वाले में भी थे, यानी ब्रायोफाइटा में भी थे, है ना। तो ये भी तो रहेंगे ही, है ना। चलिए अब एक्स्ट्रा क्या है, ये तो कॉमन है बच्चों, याद रखिएगा, ये दोनों कॉमन हैं, पहली पॉइंट और दूसरी पॉइंट, ये कोई डिफरेंट नहीं है। यानी इसके पहले जो था ब्रायोफाइटा, दोनों ब्रायोफाइटा में भी ये जो लक्षण है होते हैं, क्या जड़ तना पत्ती में विभाजित होते हैं, संवहन ऊतक पाए जाते हैं, दोनों में है। अब एक्स्ट्रा क्या आ रहा है वो आपको ध्यान में रखना है। पॉइंट यहाँ पर क्या करना है कि इसमें जो कैम्बियम का अभाव होता है, अब ध्यान रखने वाली बात जो है वो क्या है कि कैम्बियम के अभाव से द्वितीयक वृद्धि नहीं होती है। चलिए समझते हैं द्वितीयक वृद्धि क्या है। पौधे की लंबाई के साथ मोटाई में वृद्धि होना, पौधे की लंबाई के साथ मोटाई में वृद्धि होना द्वितीयक वृद्धि कहलाती है। यदि पौधा केवल लंबाई में वृद्धि कर रहा है तो प्राथमिक वृद्धि है, लेकिन अगर लंबाई में वृद्धि के साथ साथ क्या कर रहा है, क्या कर रहा है, मोटाई भी बढ़ रही है। किसके कारण बढ़ती है? तो किसके कारण? कैम्बियम के कारण। लेकिन इनमें कैम्बियम का अभाव होता है, तो जब कैम्बियम ही नहीं पाया जाता तो इसमें द्वितीयक वृद्धि नहीं होगी। चलिए कैम्बियम आपको प्रैक्टिकली बता देते हैं कि कैम्बियम है क्या, कैसे आप देखेंगे। जैसे मान लीजिए कि आप किसी भी पौधे को अगर तना को काटते हैं, अब पौधे के तने को कैसा काटना है, अनुप्रस्थ काट काटना है आपको। कैसा? अनुप्रस्थ काटना। जैसे ये है तो आप इसको ऐसे काटेंगे जब, तो उसमें अगर गोल रिंग आपको दिखाई देती है, वलय दिखाई देती है, एक साल में एक ही रिंग ऐसे बनती है, है ना। काष्ठी पौधों की बात हो रही है, काष्ठी पौधों में ये पाई जाती है, इसमें तो पाई ही नहीं जाती है, लेकिन जो काष्ठी पौधे होते हैं जिनसे आप फर्नीचर वगैरह बनाते हैं, उनमें क्या होता है कि गोल गोल रिंग बनती है, तो एक साल में एक रिंग बनेगी, दूसरे साल दूसरी रिंग, तीसरे साल तीसरी रिंग, इस प्रकार से रिंग वलय बनती है। उसी को कहा गया है कैम्बियम। अब कैम्बियम जिसमें पाया जाएगा, गांव की भाषा में क्या कह सकते हैं आप, साल कह सकते हैं। किस कलर की होती है? गाढ़े लाल रंग की होती है, और लकड़ी इसकी काफी हार्ड होती है इसी कारण, कैम्बियम के कारण, तो लकड़ी काफी मजबूत हो जाती है जब कैम्बियम बनता है तो। तो इनमें बिल्कुल नहीं पाया जाता है ये। और दूसरी बात, जब कैम्बियम नहीं है तो मोटाई बढ़ेगी नहीं, यानी द्वितीयक वृद्धि नहीं पाई जाती, बहुत मोस्टली बात है। तो पौधा केवल लंबाई में बढ़ता है, वो भी बहुत स्मॉल प्लांट ये भी होते हैं, है ना। चलिए, तो इनको अगर हम देखें तो यहाँ पर आपके सामने फिगर दिखाई दे रहे हैं। ये पहला फिगर आपको क्या दिखाई दे रहा है? फर्न दिखाई दे रहा है, दूसरा मर्सीलिया दिखाई दे रहा है, और तीसरा हॉर्स टेल। याद रखिएगा, ये तीनों एग्जाम्पल आपके किसके अंतर्गत आ रहे हैं? टेरिडोफाइटिक प्लांट हैं, है ना। तो देखिए इनमें जड़ तना पत्ती आपको दिखाई दे रहा होगा, जड़ तना पत्ती, लेकिन इनमें क्या है कि किसी भी प्रकार की द्वितीयक वृद्धि आपको दिखाई नहीं दे रही होगी, है ना। द्वितीयक वृद्धि का मतलब देखिए, ये पौधा बिल्कुल आपका यही जैसे धान उनका पौधा होता है ना, इसी प्रकार से ये दिखाई दे रहा है। धान में भी द्वितीयक वृद्धि नहीं होती है। चलिए, तो ये बात हो गई किसकी, टेरिडोफाइटा की हो गई है। चलिए अब बात कर लेते हैं जिम्नोस्पर्म की। चलिए अब हम यहां से प्रवेश कर रहे हैं दूसरे समूह में। तो दूसरा समूह क्या है, पुष्पोद्भिद में आ चुके हैं बच्चों। अभी जितने भी हम प्लांट का डिस्कस किए हैं, जितने भी प्लांट का डिस्कस किए हैं, वो सभी प्लांट कैसे थे? वो सभी थे अपुष्पोद्भिद, उनमें फूल का विकास होता ही नहीं है, फूल लगते ही नहीं है। अब इनमें क्या होगा, ये सभी कैसे प्लांट हैं, पुष्पोद्भिद हैं।
इनको क्या कहेंगे आप? पुष्पोद्भिद हैं। पुष्पोद्भिद यानी फैनरोगेम्स हैं। फैनरोगेम्स आप कह सकते हैं या फैनरोगेमी कह सकते हैं, पुष्पोद्भिद पादप हैं, यानी इनके जीवन काल में कभी ना कभी पुष्प का विकास जरूर होगा, पुष्प का विकास जरूर होता है, इसीलिए इनको पुष्पोद्भिद कहा गया। अब पुष्पोद्भिद में दो डिवीजन को रखा गया, जिम्नोस्पर्म आपके सामने है, इसके बाद आएगा एंजियोस्पर्म। तो पहले तो दोनों में अंतर जान ले कि जिम्नोस्पर्म में किसको रखा गया, कि जिनके बीज जो होते हैं वो नग्न बीजी हैं, मतलब फल के अंदर नहीं पाए जाते, बीज बाहर से ही दिखाई देते हैं। बीज क्या हैं? फल के अंदर नहीं पाए जाते, खुले रहते हैं। यहाँ पर आपको एक ट्री दिखाई दे रहा है, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, तो ये पाइनस है। चलिए, और यहाँ पर अगर हम बात कर लें तो कैसे पौधे होते हैं? नग्न बीजी, यानी बीज फलों के अंदर नहीं पाए जाते, बिल्कुल बाहर से दिखाई देते हैं, है ना। चलिए, अब ये पौधे कैसे होते हैं? बहुवर्षी। बहुवर्षी का मतलब जैसे प्लांट कई वर्ष तक, यहाँ पर हमारे यहाँ के भी जो प्लांट हैं वो बहुवर्षी बहुत सारे होते हैं। एक वर्षी पौधे किसको कहा जाता है? जैसे धान है, गेहूं है, चना है। लेकिन ये कैसे होते हैं? बहुवर्षी। सदाबहार शब्द यहाँ पर यूज किया गया है। सदाबहार का मतलब होता है हमेशा हरे भरे रहने वाले, यानी इनमें पतझड़ नहीं आती है। जैसे पर्णपाती वन जो होते हैं वो क्या होते हैं कि जब बसंत ऋतु के पहले अपने पत्तों को गिरा देते हैं, लेकिन ये क्या है कि अपने पत्ते कभी नहीं गिराएंगे, सदाबहार हैं। काष्ठी होते हैं, बिल्कुल लकड़ी होती है, इनके तने में शाखा में लकड़ी पाई जाती है। तो याद रखिएगा, बहुवर्षी सदाबहार यानी पर्णपाती होते नहीं, पत्ते कभी नहीं गिराते हैं और बहुवर्षी होते हैं, है ना। और दूसरी बात, अब ये बीज इनमें पाया जाता है लेकिन फल के बाहर, फल के अंदर बीज नहीं पाए जाते हैं, है ना। तो एग्जाम्पल यहाँ पर आप लिख सकते हैं, याद रख सकते हैं कैसे, पाइनस और साइकस। पाइनस और साइकस है, इन्हीं को आप यहाँ चीड़ को भी इसमें रख सकते हैं। चीड़ का जो वृक्ष होता है वो होता है जिम्नोस्पर्म प्लांट के अंतर्गत आता है। जिम्नोस्पर्म प्लांट के अंतर्गत क्या आता है? चीड़ का वृक्ष भी आता है, पाइनस, साइकस और चीड़। एग्जाम्पल में चीड़ भी आप लिख सकते हैं, चीड़ का वृक्ष। चलिए, तो ये आपका हुआ कौन सा? जिम्नोस्पर्म नग्न बीजी। बीज क्या है? खुले रहते हैं, फल के अंदर नहीं पाए जाते हैं। अगला जो और आखिरी, आखिरी जो होता है वो यहाँ पर कुछ और आपको हम फिगर दिखा देते हैं। चलिए तो और फिगर हम यहाँ पर आपको क्लियर कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पाइनस नॉर्थ अमेरिका में शंकुधारी ऐसे शंकु के आकार के क्रिसमस ट्री जैसी ये पेड़ है, ये क्रिसमस ट्री जैसी है ना, ये पाइनस हैं। तो ये पाइनस के ट्री आपको बिल्कुल दिखाई दे रहे होंगे। ये क्या है, सभी जिम्नोस्पर्म हैं, नग्न बीजी हैं, है ना। पुष्प लगते हैं, बीज भी बनता है, लेकिन फल नहीं दिखाई देता, फल के अंदर नहीं पाए जाते हैं ये, है ना। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल को समझ सकते हैं फिगर के द्वारा। चलिए अब हम चलते हैं आखिरी जो हमारा डिवीजन है plant kingdom का, जो काफी बृहद है, और उसको हम कहते हैं एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म कहते हैं, क्या कहेंगे, एंजियोस्पर्म कहते हैं। चलिए देख लेते हैं एंजियोस्पर्म क्या है। तो एंजियोस्पर्म का मतलब होता है आवृत बीजी, यानी बीज जो है आवृत हैं, आवृत यानी ढके हुए, आवृत यानी ढके हुए, पर किसके, फलों के अंदर ढके हुए, आवृत, आवृत का मतलब ढके हुए हैं। चलिए, तो बीज फलों के अंदर बंद रहते हैं। अपने यहाँ अधिकांश प्लांट, चाहे आप आम की बात करें, पपीता की बात करें, सेब की बात करें, ये सभी क्या हैं, इनके बीज फल के अंदर, नींबू की बात करें, सब फल के अंदर ही तो पाए जाते हैं, है ना। चलिए, बीजों का विकास अंडाशय के अंदर होता है। कहाँ होता है, अंडाशय के अंदर होता है। अब जो अंडाशय है तो अंडाशय ही फल में परिवर्तित होता है, याद रखिएगा। अंडाशय किसमें कन्वर्ट होता है, फल में। और जो अंडाशय के अंदर क्या पाया जाता है, अंडाशय के अंदर जो बीजांड पाया जाता है वो बीज में परिवर्तित होता है, है ना। तो अंडाशय के अंदर क्या बन रहा है, यहाँ पर अंडाशय तो पूरा फल बन जाएगा, और जो अंडाशय के अंदर बीजांड होता है ओव्यूल, बीजांड किसमें कन्वर्ट हो जाता है, बीज में, सीड में परिवर्तित हो जाता है। चलिए और आगे बढ़ें तो बीज पत्रों के संख्या के आधार पर इन्हें दो भागों में बांटा गया। अब देखिए, अगर इनका बीज दो भागों में बंट रहा है दो भागों में बट रहा है तो वो है द्विबीजपत्री। अभी हम बता रहे थे आपको कि अगर जैसे मान लीजिए कि कोई दाल है तो दाल का जो बीज है इस प्रकार से दो भागों में बट जाता है, चाहे अरहर हो, चना हो, मटर हो। लेकिन अगर हम धान, गेहूं, मक्का की बात करें तो ये एक बीज पत्री में आते हैं। अब धान के सीड कोट के अंदर जो हम देखेंगे तो एक ही चावल पाया जाएगा, चावल को बीज से हम अलग नहीं कर सकते हैं, यानी एक ही बीज पत्र पाया जाता है धान में, गेहूं में, मक्का में, है ना। तो ये सभी एक बीज पत्री हैं। तो इनको दो भागों में बांटा गया है, किसको? एंजियोस्पर्म को, आवृत बीजी पौधों को। तो ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? पुष्पोद्भिद पादपों के अंतर्गत आते हैं। कैसे पौधे हैं? पुष्पोद्भिद आते हैं। यहाँ पर आप कुछ एग्जाम्पल देख सकते हैं। तो इधर आपको देखना क्या है कि मोनोकाट यानी एक बीज पत्री, कि इनके बीज के अंदर एक ही बीज पत्र पाया जाता है। एक बीज पत्री यानी बीज का जो पत्र है वो दो भागों में नहीं बंटता है, डिवाइड नहीं होता है। देखिए यहाँ पर आप एग्जाम्पल से देख सकते हैं कि कौन कौन से पौधे आपको दिखाई दे रहे हैं। जैसे प्याज है, मक्का है, चावल है जिसको धान आप कह सकते हैं, शुगर केन है, गन्ना है। तो इनके बीज में एक ही बीज पत्र पाया जाता है। चलिए डाइकाट की बात करें। अगर हम द्विबीजपत्री की बात करते हैं, द्विबीज पत्री की बात करते हैं तो द्विबीजपत्री में किस प्रकार के पौधों को रखा गया? जिनके बीज में दो बीज पत्र पाए जाते हैं, दो बीज पत्र पाए जाते हैं, उन्हें हम कहा क्या कहते हैं? डाइकॉट या डाइकॉटिलेडन्स। तो यहाँ पर हम टोमेटो में देख लें, टोमेटो का बीज है दो भागों में बट जाएगा। कैबेज गोभी को आप देख लीजिए, एप्पल का देख लीजिए, है ना, पीचेस आड़ू का देख लीजिए, है ना, और बहुत सारे प्लांट जैसे आम का ही देख लीजिए, मैंगो देखिए द्विबीजपत्री है, डाइकाट है, है ना। महुआ, महुआ में देखिए तो महुआ का बीज भी दो भागों में बीज पत्र डिवाइड होता है तो डाइकाट में आएगा। एक बीज पत्री और द्विबीजपत्री पौधों को रखा गया किसके अंतर्गत, किसके अंतर्गत रखा गया है? ये सभी हैं एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म मीन्स पुष्पोद्भिद, जिनमें पुष्प की उत्पत्ति होती है। उद्भिद माने उत्पत्ति, ओरिजिन ऑफ फ्लावर, या ये कह लीजिए फ्लावरिंग प्लांट अभी आप पढ़ रहे थे। और इसके पहले जो थे वो नॉन फ्लावरिंग प्लांट थे। नॉन फ्लावरिंग में कौन कौन आ रहे थे? थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। और फ्लावरिंग में दो आते हैं, कौन कौन? जिम्नोस्पर्म, और ये आपके सामने कौन है?
एंजियोस्पर्म है, है ना। तो ये आपका क्या था, पादप जगत का हम बहुत सारा यहाँ पर जाने हैं। चलिए कुछ हम यहाँ पर एग्जाम्पल के द्वारा इनके उपयोग भी जान लेते हैं, है ना। तो जैसे अभी हम बात कर रहे थे लाइकेन की, तो लाइकेन जो है, तो लाइकेन जो है वो कहाँ पाया जाएगा आपको बताना है। अब आपको आज के क्लास को रिमाइंड करना है और अपने दिमाग को रीचेक करना है। तो लाइकेन किस डिवीजन में आपको बताया गया, तो आप दिमाग पर जोर डालिए। तो लाइकेन आपको कहाँ मिलेगा, पादप जगत का है, लेकिन पादप जगत में किसके अंतर्गत आता है, क्रिप्टोगेम्स है कि फेनेरोगेम्स है, पुष्पोद्भिद है कि अपुष्पोद्भिद है। तो ये आपको मिलेगा अपुष्पोद्भिद में। कहाँ मिलेगा, अपुष्पोद्भिद मिलेगा। अब अपुष्पोद्भिद में यानी किसमें, क्रिप्टोगेम में मिल जाएगा। अब क्रिप्टोगेम को भी तीन भागों में बांटा गया, तीन डिवीजन में डिवाइड किया गया। तो कौन कौन से थे, पहला डिवीजन कौन था, थैलोफाइटा। बिल्कुल थैलोफाइटा में ही मिलेगा ये आपको। लाइकेन कैसा है, सहजीवी पौधा है, किसके साथ जीवन यापन कह रहा है, शैवाल और कवक के साथ। शैवाल और कवक के साथ कैसा, सहजीविता संबंध यानी सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस का मतलब जब दो जीव एक दूसरे को परस्पर लाभ पहुंचाते हुए साथ साथ जीवन यापन करते हैं और दोनों जीवों में किसी को हानि नहीं होती है, तब ये संबंध सिम्बायोसिस कहलाता है, सहजीविता कहलाता है, है ना। तो यहाँ पर दो जीव कौन कौन हैं, एक तो एल्गी है, दूसरा फंजाई है, कवक और शैवाल। चलिए, तो ये लाइकेन के बारे में। अब ये कहाँ पाए जाते हैं लाइकेन, ये आपको मिल जाएंगे वृक्षों की छाल और चट्टानों पर। ये भी बात आपको याद रखना है, क्योंकि लाइकेन से ही लिटमस पत्र बनता है। बहुत ही मोस्टली इसका उपयोग लिटमस पत्र बनाने में किया जाता है। लाइकेन या लिचेंसा, लाइकेन से ही लिटमस पत्र बनाया जाता है। कैसे होते हैं लाइकेन? स्वपोषी और परपोषी दोनों होते हैं। यानी कि इसमें स्वपोषी क्यों आया? क्योंकि एल्गी जो हैं, एल्गी जो हैं वो स्वपोषी हैं, फंजाई क्या हैं? परपोषी हैं, दोनों हैं, इसीलिए दो शब्द यूज किया गया यहाँ पर, स्वपोषी और परपोषी। शैवाल कवक के लिए भोजन तथा कवक शैवालों के लिए आश्रय देते हैं। अब देखिए, जो शैवाल हैं वो कवक को क्या लाभ दे रहे हैं? ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा, क्योंकि शैवाल हरे रंग के होते हैं, ग्रीन एल्गी की बात कर रहे हैं हम, तो ग्रीन एल्गी क्या करते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन बनाते हैं। किसके लिए? कवकों के लिए। और कवक क्या करते हैं? शैवालों को अपने ऊपर रहने देते हैं, यानी आवास देते हैं, आश्रय देते हैं। तो देखिए दोनों को लाभ हो रहा है ना, दोनों एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हुए परस्पर जीवन यापन कर रहे हैं, इसीलिए ये संबंध कैसा है, सिम्बायोसिस है। चलिए, प्रदूषण के सबसे अच्छे सूचक माने जाते हैं, मतलब क्या हुआ इसका, प्रदूषण के सबसे अच्छे सूचक, यानी कि जहां पर जहां पर प्रदूषण ज्यादा होता है, मिट्टी में सॉइल पॉल्यूशन ज्यादा होता है, उसकी सूचना भी कौन दे देते हैं, ये लाइकेन। लाइकेन प्रदूषण को, प्रदूषण का उपस्थिति दर्शाते हैं कि ज्यादा प्रदूषण हो रहा है। चलिए, उपयोग क्या करते हैं लाइकेन का, कहाँ कहाँ पर, सुगंधित साबुन इनसे बनाया जाता है, मृदा का निर्माण किया जाता है। मृदा का निर्माण का मतलब आप ये समझिए कि इनसे मिट्टी में उर्वरा शक्ति भी बढ़ाई जाती है। और जो अगला आपका इनका यूज है वो है चमड़े को पकाने में, चमड़े को पकाने में लेदर इंडस्ट्री में भी इनका यूज होता है। तो ये किसमें आते हैं आपके, किसमें ये आ रहे हैं आपके अपुष्पोद्भिद के अंतर्गत, किसमें, थैलोफाइटा में, थैलोफाइटा में। तो ये आपका अगला जो आएगा बच्चों, ये आपकी अगली क्लास में हम कल किसका डिस्कस करेंगे, एनिमल किंगडम का डिटेल स्टडी करेंगे। आज आपको बताया गया plant kingdom, लेकिन संक्षिप्त में हम यहाँ जान लेते हैं कि कल की क्लास भी आपकी काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। बिल्कुल प्लांट के बाद जो सबसे बड़ा, जो सबसे बड़ा आपका क्या डिवीजन आ रहा है यहाँ पर, जगत आ रहा है, कौन सा, एनिमेलिया, पांचवा जगत एनिमेलिया। आर एच व्हिटेकर का पांचवा जो किंगडम है वो क्या है, एनिमेलिया है। तो एनिमेलिया में यहाँ पर हम लोग कैसे जीवों का अध्ययन करेंगे, जो कैसे होंगे, ये मल्टी सेलुलर होंगे, यूनिसेलुलर नहीं होने वाले हैं, यानी बहुकोशी जीवों का अध्ययन करेंगे, विषमपोषी बिल्कुल अपना भोजन नहीं बनाएंगे। इसके अलावा इनमें कोशिका भित्ति भी नहीं पाई जाएगी, नहीं तो प्लांट ही कहलाते, या पौधों पर या तो डायरेक्ट भोजन पौधों से प्राप्त करेंगे यदि शाकाहारी हैं, और नहीं तो इनडायरेक्ट प्राप्त करेंगे अगर मांसाहारी हैं तो। चलिए, और इनके शरीर संरचना, अंगों के बारे में हम लोग लक्षणों को पढ़ेंगे। कितने यहाँ पर लगभग नौ संघ आपको दिखाई दे रहे हैं, दसवां संघ भी है, दसवां संघ भी आपको बताया जाएगा जो क्या कहलाता है आपका हेमिकॉर्डेटा।
हेमी कार्डेटा भी इसमें हम ऐड करके आपको बताएंगे। हेमी कॉर्डेटा भी एक नया संघ आपको बताया जाएगा। तो कल की क्लास में हम पूरा आपको जंतु जगत कंप्लीट स्टडी कराएंगे, है ना। Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Echinodermata और मोलस्का और हेमिकार्डेटा। हेमिकार्डेटा के बाद आपको कार्डेटा। अब कार्डेटा के अंतर्गत जितने भी क्लास हैं, वर्ग हैं, है ना, चाहे वो सरीसृप वर्ग हो, चाहे वो सरीसृप वर्ग हो और चाहे वो कैसा वर्ग हो, पक्षी वर्ग हो, चाहे स्तनी वर्ग हो, चाहे उभयचर वर्ग हो, इसको भी हम कार्डेटा संघ के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। जो कार्डेटा संघ है उसके क्लास तक हम लोग चलेंगे, यानी वर्ग तक चलेंगे। तो पूरे संघों का ये जो आपको दस दिखाई दे रहे हैं, ये दस क्या हैं, फाइलम है। इन फाइलमों का हम डिटेल स्टडी कराएंगे, इनके लक्षण और कौन-कौन से एनिमल इनके अंतर्गत आते हैं। पोरीफेरा में कौन आएंगे, सिलेंट्रेटा में कौन आएंगे, प्लेटीहेलमिन्थीस में कौन आएंगे, है ना, एनिलिडा में, मोलस्का में, कार्ड और हेमिकार्डेटा में, इन सभी का डिटेल में हम लोग कल स्टडी करेंगे। कहाँ तक कार्डेटा, कार्डेटा के अंतर्गत जिन वर्गों को रखा गया है, जिन क्लासों को, उनका भी कल हम स्टडी करेंगे। तो एनिमेलिया का कल अध्ययन अगले लाइव क्लास में हम लोग करने वाले हैं। चलिए, तो आज की क्लास में आपको क्या पढ़ाया गया, plant kingdom. अब plant kingdom से एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ के हम जा रहे हैं, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। plant kingdom एक क्वेश्चन आपको छोड़ रहे हैं, क्या कमेंट करना है आप सभी को कमेंट बॉक्स में। plant kingdom से आपका क्वेश्चन है कि plant kingdom में किसको सरीसृप कहा जाता है, पादप जगत का सरीसृप, रेप्टाइल्स ऑफ plant kingdom, किस प्लांट को या किस डिवीजन को क्या कहा जाता है, पादप जगत का सरीसृप। उभयचर तो हम आपको बता दिए हैं किसको कहा जाता है, ब्रायोफाइटा को, उभयचर, पादप जगत का उभयचर। लेकिन आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रहे हैं और कल आपको क्वेश्चन आपका देखेंगे और कल ये बताएंगे भी हम। चलिए, तो आपको ये कमेंट।